सब्सक्राइब किजिए रमन क्लासेश यूट्यूब चैनल को और बिल आइकन को दबाएं हमारे नई वीडियो के अपडेट पाने के लिए कैसे हैं आप लोग रमन क्लासेश में आपका फिरसे एक बार स्वागत है जैसा कि JPSC द्वारा साहयक लोग अभियोजक का एड़टाइजमेंट जो है ओफिसियल वो आ चुका है तो आज हम लोग उसी के रिलेटेट बात करेंगे जिसमें की क्वालिफिकेशन क्या है उसका एज कितना है सिलेवस क्या क्या है तो उसी के बारे में लोग बात करेंगे चलिए हम लोग शुरू करते हैं चलिए जैसा कि आप लोग अड़टाइजमेंट देख पा रहे होंगे ऑनलाइन का जो आवेदन जो है अंतिम तिति आपका देखिए शुरू में दे दिया है 84218 तो इसका जो है आपका शुरू हो चुका है उनलाइन तो आप लोग इसको क्या-क्या जरूरी है हम लोग वो चीज को देख लेते हैं तो यह आपका जैसे दिया गया है कि इसमें पद का नाम साहयक लोग अभी हो जग तो इसमें आपका जो सीट है चलिए हम लोग दिखा देते हैं पहले कि कितना सीट है आपका जैसे देखे कि 143 टोटल सीट है जिस की और जिया है तो इससाब से है आपका सीट्राइक चलिए आप हम लोग मैं हम लोग देख लेते हैं कि इसका क्वालिफिकेसं क्या है क्वालिफिकेशन को लेकर कि बहुत सारा कॉमेंट भी आ रहा था उन्यूप्ति के लिए उमीद्वार की नियूम्तन सैक्षनिक योगेता वीधी सनातक की वह डिगरी होगी मतलब आपका लौ से आप सनातक किये हैं लौ से आप एधी डिगरी किये हैं तभी आप भर सकते हैं और भी इसमें दिया गया है कि जो अधी वक्ता की रूप में नियायले में प्रैक्टिस करने के लिए निवंधन हेतु अनिवार ह मतलब आपके लिए ये law में जो डिगरी किये हुए है वही ये form को भर सकते हैं तो इसमें देखिए आपका दिया गया है कि नियूम्तम जो उम्र होना चाहिए आपका 21 बस होना चाहिए और जो वह calculate आपका करेगा 18 2017 से करेगा आपका उम्र सीमा की संदर्व दिथी दिया हुआ है जो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि इसमें और क्या-क्या है जैसे कि अनारक्षित के लिए आपका 35 बस दिया हुआ है अधिकतर उम्र सीमा पिछड़ा वर्ग और अतियंत पिछड़ा वर्ग के लिए 37 बस महिला अनारक्षित पिछड़ा वर्ग और अतियंत पिछड़ा वर्ग महिलाओं के लिए 38 साल यहां पर दिया गया है तो आप इस form को डाल सकते हैं तो चलिए अब हम लोग syllabus को इसको देख लेते हैं कि किस हिसाब से इसका syllabus रहेगा तो देखिए इसमें आपके दो एकजाम होंगे एक आपका प्रारंबिक परिच्छा होगी दूसरा आपका मुख्ड परिच्छा होगी पर आरम्भी परिछा में आपके 2 पत्र होंगे पहला पत्र जो है आपका सामानी अध्यन का होगा 100 mark का होगा जो की आपका 2 घंटे का होगा आप जिसे table पे आप देख पा रहे होंगे और अस्तर जो इसका जो होगा वो आपका सामानी अस्तर का होगा चलिए द्वीती पत्र जो है वो आपका उसी subject related पूछा जाएगा law related subject रहेगा उसमें आपके 200 अंक रहेगा वो आपका 2 घंटा करहेगा और अस्तर जो इसका होगा वो आपके graduation level का ही अस्तर होगा वीधी सनातक में तो देखिए प्रारंबिक परिच्छा का जो पहला पत्र है उसमें आपके जितने भी राष्टी अंतराष्टी भारत का इतिहास भूगोल राजनितिक व्यवस्था समाने विज्यान से समंधित पूछे जाएंगे और साथ ही साथ देखिए आपका जहारखन राज के भी questions आप तो आप लोग वहाँ पे जा करके देख सकते हैं बहुत सारा चलिए अब हम लोग देखते हैं मोखी परिच्छा मोखी परिच्छा जो है आपका ये आपका देखिए इसमें एक एक करके point करके दिया हुआ है इसमें पहला जो है आपका कि इसमें 9-3 भासा दिया हुआ है सब दिखे दिया हुआ इसमें के टोगरी बाइस से करके दूसरा जो आपका है दूसरा पॉइंट में है कि इसमें आपका जो लिखीत परिच्छा होगी ठीक ना और उसके बाद आपका साक्षतकार तो लिखीत परिच्छा देखिए ये सब सब्जेक्टों की होगी आठ टोटल आपके सब्जेक्ट दिये गए हैं तो जिसमें कि आपका देखिए पहला पत्र सामान हिंदी से फिर आपका अंग्रेजी से फिर निबंद रहेगा सामान अध्यन रहेगा ये स पुछ चीज हम लोग देख लेते हैं इसका फी क्या हो रहेगा फी क्या है चलिए जैसा कि आप लोग यहां देख पा रहे होंगे 12 कोईट में आपका परिच्छा सुल्क है देखिए परिच्छा सुल्क आपका देखिए 600 रूपिया है बैंक चार्ज होगा वो आपका इसके सा एक्स्ट्र आपको देना पड़ेगा तो देखिए परिच्छा सुल्क जो है आप डेविट कार क्रेडिट कार इंटरनेट बैंकिंग के स्विकार किये जाएंगे जो कि आपका www.jpsc.gov.in पे उपलबदर है इसका जो वेब साइट पर यहां से आप लोग अपलाए कर सकते है आपका HTSC लोगों के लिए आपका परिच्छा सुल्क 150 रूपया है और प्लस बैंक चार्ज भी उसमें आपको देना पड़ेगा एक्स्ट्रा तो यह आपका है परिच्छा सुल्क और देखिए और भी कुछ-कुछ पॉइंट है चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट पे हम होगा इसका लास्ट डेट है तो इसमें आप लोग आउनलाइन आविधन कर सकते हैं उसके बाद इसमें क्या दिया गया है कि आपका जो आउनलाइन अप्लिकेशन सिस्टम के माध्यम से दिनाग आठ चार तक रात्रिय ग्यारा बज़े तक ही स्विकार किये जाएंगे यह दूसरा पॉइंट क्या है कि आपको जितने भी जो ऑनलाइन जो मुद्रित पत्री के साथ आपका सभी परमान पत्र मतलब आप जब ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसका जो प्रती होगा उसके साथ ही आपको सारा जितना सेटिपिकेट वह गए रहा है सबको आपको स्पीट आपको हाथ हो हाथ आयो कारियाल से प्राप्ति की अंतिम तिति जो है 24-2018 को है आपको इसमें सारा डोकुमेंट भेजना है चलिए और कुछ दिया है एक पॉइंट 8-4-2018 से 11-4-2018 तक जो है ये लिंक सिर्फ आपका परिक्षा सुर्ग जमा करने के लिए ही उपलब रहेगा म या फिर कोई नया वेकेंसी आता है तो हम आपके साथ जरूर सेयर करेंगे आप मारे चैनल के साथ ऐसे ही बने रहेए और जो सस्क्राइब नहीं की है वो जरूर सस्क्राइब करने है लाइक शेयर कोमेंट करना ना भूलें थैंक्यू